दोस्तो इस वीडियो में हम One Punch Man Manga के chapter 98 का review करने वाले हैं जिसका title है Tears of Regret और अगर आपने इससे पहले वाले chapters नहीं देखे तो उसकी playlist की link मैंने comment और description box में दे रखिये तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं तो जैसा कि पिछले chapter में हमने देखा था कि Child Demper Metal Light की तूटे ओए robot को देखता है और उसके अंदर से वो वगानमा की location को डूण लेता है और last में Machine God G5 Child Demper के सामने आ जाता है तो चलिए इस chapter को start करते हैं चैप्टर की starting में हम Machine God G5 को देखते हैं जो Child Demper के सामने खड़ा होता है तो Child Demper बोलता है अरी यार मैंने सोचा वो निसाल से हार जाएगा है लेकिन ये बिल्कुल भी काम नहीं आया इसलिए तुम लोग बाहर निकलो मेरे faithful underdog man और Child Demper के बैग में से तीन बॉल निकलते जो रोबोट डॉग में बदल जाते हैं और Child Demper बोलता है नमबर 23, 24, 25 सब लोग मिल जाओ और वो सारी रोबोट डॉग एक दूसरे पर चड़ जाते हैं और अचानक वो तीनों रोबोट ट्रांस्वर्म हो जाते हैं और उस रोबोट का नाम Mad Dog Underdog Siberius होता है तो वागाना बोलता क्या बात है रोबोट की फाइट होने वाली है तो Machine God G5 बोलता तुमारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इन रोबोट डॉग से कंपेर करने की मैं बहुत निराश हुआ और Machine God G5 अपने दोनों बलेड़ को निकाल लेता है और जैसे ही वो रोबोट डॉग Machine God G5 पर अटेक करते हैं Spinning 25 अटेक करता है और Child Emperor वगान मा को लेकर भागने लगता है उसको पर वगान मा बोलता है तुम अपने रोबोट के साथ फाइट क्यों नहीं कर रहे हम तो जीतने वाले थे ना तो Child Emperor बोलता है वो दुश्वेन बहुत ताकतवर है तो हमें उसे हराने में बहुत टाइम जिंदरी चलती है और पबलिक से पैसे लेने के बात भी तुम ज़्यादा मेनच क्यों नहीं कर रहे हो तो Child Emperor बोलता मेरा काम तुम्हें यहां से सलामत ले जाना है बैटल के लिए हमारे पास टाइम नहीं है चलो मान भी लेते हैं मैं जीत जाता हूं लेकिन अगर मुझे च तो वगानमा यूनिक्स मैन की बॉड़ी को देखकर डर जाता है तो Child Emperor बोलता है चिंता मत करो यह उसी monster की last है जिसे मैंने अभी-अभी मारा है तो वगानमा बोलता है मैंने इसे कहीं देखा है यह तो दोपे बढ़ है तो Child Emperor बोलता है उसने मुझे बताया था कि यह चीज उसकी costume मैं क्या वो कोई famous character था तो वगानमा बोलता Animal Kingdom नाम का show था जिसमें दोपे बढ़ का comedy character था लेकिन उस शो में कुछ जादा ही दार comedy थी जिसके कारण वो शो बंद हो गया दोपे बढ़ बार-बार मर जाता क्यों वो बहुत बड़ा stupid था तो Child Emperor बोलता है क्या हो बार- जिसे कुछ हुआ ही ना हो तो Child Emperor बोलता क्या ये भी तो वगानम बोलता नहीं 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 वो तो सिर्फ एक टीवी शो था तुम्हें इतना serious लेने की ज़रूत नहीं है तो Child Emperor बोलता Monster की body के बारे में हम कुछ कहा नहीं सकते और हमें ये भी नहीं पता कब क्या हो जाए और कोई बोलता गिरो गिरो ने मुझे एक बार कहा था कि आने वाली मौद को experience करके बच जाना यही Monster की explosive growth का secret और Phoenix Man वापीस से जिंदा हो जाता और उसका नाम Re-Secreted Phoenix Man और उसका disaster level dragon हो जाता तबी Child Emperor अपना bird line shotgun निकाल लेता और उसमें से fire कर डालता लेकिन Phoenix Man अपने punk से उन सभ बहुत गरम होती है तो Child Emperor वगानमा और खुद को umbrella से cover कर लेता और Child Emperor उस umbrella से बाहर निकल जाता और बोलता इस पर आका कोई असर नहीं पड़ेगा तो इसके अंधर ही रहना तो वगानमा बोलता तुम क्या करने वाले हो मुझे अकेला मत छोड़ो और Child Emperor सुता मेरे पास और dog में नहीं बचें तो और कोई रास्ता नहीं है मुझे ही fight करनी होगी और Child Emperor अपने tools को निकाल लेता और बोलता मैं इसे हराओंगा वो भी एक और बार और वो bullets Child Emperor तक पहुँचने से पहले ही blast हो जाते हैं तो Phoenix Moon बोलता एक और transparent film चलो बदले का time आ गया मैं एक बार फिर से अ पांच लेर लगा कर रखे हैं तो वो जरूर रुकेगा और जैसे ही वो रुकेगा तो मैं उस पर लगातार अटेक कर दूगा और Phoenix Man अपना Phoenix Explosion Beak अटेक करता है और Speed में Child Emperor की तरफ बढ़ता है और वो उन पांच की पांच शील्ड को तोड़ डालता है और Child Emperor के बहुत पास पहुंच आता है तो Child Emperor बोलता है या उससे सब कुछ तोड़ डाला यह तो बहुत बुरा हुआ और Phoenix Man विदा Child Emperor पर अटेक करता है और Child Emperor सीधा दिवाल पर जाकर डख राता है और Phoenix Man बोलता मैं स्ट्रॉंग हो गया और इस पांच की फिलिंग की वज़े से मुझे अपनी जी मत मैं तुम्हें डराने से पहले ही तुम्हारा काम कतम कर दूँगा तो Child Emperor बोलता मैं डर के मारे नहीं रो रहा हूं मुझे अभी पता तला मैं कुछ काम का नहीं हूं जिसकारण मेरा दिल तूट गया मुझे लगा मैंने हर मुसीबत का सामना करने की तैयारी कर लिये लेकि Child Emperor खड़ा होकर बोलता है बाहर निकलो Brave Giant और अचानक Monster Association के दिवाल पर क्रैक निकलने लगते है और जैसे ही एक Monster उस जगा के पास आता है तबी वहां से एक मिसाइल निकलती है और वहां का पूरा सर्फिस हिलने लगता है तो Poison बोलता है क्या कोई Monster आया है तो Seconder बोलता है नहीं यह कोई Unknown Signal है और Child Demper के आस पास बहुत सारे रोबोट्स के पार्ट्स आ जाते है और वहां पर बहुत सारा दुवा हो जाता है तो Child Demper बोलता है यह लो और उस दुवे में से एक बहुत बड़ा हाथ निकलता है जो सीधा Phoenix Man को लगता है और Phoenix Man दिवाल तोरकर दूसरी जागा के पिलर्स पर टक्रा जाता है और वो दिवाल दीरे दीरे कटने लगती है और उसे तोड़कर एक पाउन निकलता और वो Child Demper का पूरा ब्रेव जाइंट रोबोट होता है तो Child Demper बोलता मुझे लगा ही था इसकी जरुवत पड़ेगी और इसलिए मैंने इसके पार् प्रस डबा रखे दे तो वगानमा बोलता तुम इतनी देर से क्या सोच रहे थै अगर तुम्हारे पास ऐसा कुछ था तो तो तुम्हें उसे पहले ही इसमाल कर लेना चाहिए था तो फ्योनिक्समेन बोलता, वो बच्चा बिल्कुल सही बोल रहा है, अगर तुम्हारे पास ऐसी कोई चीज है, तो तुम्हें उस बच्चे को बचा कर और सारी दीवाल को तोड़ कर यहां से निकल जाना चाहिए था, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, इसका मतलब कहीं ऐसा तो नहीं, जिस तीज को तुमने अभी बुलाया है, उसके भी कोई लिमिट है, और चाइल्ड एंपर के रोबोट के अंदर 2 मिनिट 38 सेकंड का टाइम चल रहा होता है, जो उस रोबोट का टाइम होता है, और चाइल्ड एंपर सोचता है, ताइम निकलता जा रहा है, मुझ जिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मज़े करो,